देखो प्रश्न क्या है हमारे पास, प्रश्न एक चतुर्भुज, प्रश्न है हमारे पास एक चतुर्भुज ए बी सी डी के विकर्ण परस्पर ओ पर प्रतिच्छेद करते हैं कि ए ओ बट्टे बी ओ और सी ओ बट्टे डी ओ है। कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब क्या है, समझो बात को। दिया क्या है, ए बी सी डी एक चतुर्भुज है, ए बी सी डी क्या है, एक चतुर्भुज है जिसमें, या फिर लिखो जिसके विकर्ण, विकर्ण ए बी सी डी एक चतुर्भुज है, विकर्ण क्या है, ए सी और डी बी, ए सी और डी बी परस्पर ओ पर प्रतिच्छेद करते हैं, ओ पर प्रतिच्छेद करते हैं। ठीक है, इतनी बातें समझ में आ गई। साथ ही, साथ ही ए ओ बट्टे बी ओ बराबर है सी ओ बट्टे डी ओ। तो इतनी सारे बातें जो है वो प्रश्न में तुमको दिया हुआ है, इसी के आधार पर हमको साबित करना है। और साबित क्या करना है, साबित करना है ए बी सी डी एक समलंब है। अब समझो, हमने पहले भी बताया कि समलंब एक ऐसा चतुर्भुज होता है जिसमें एक जोड़ा भुजा समांतर है। कहने का मतलब है कि इस चतुर्भुज में हमको यह साबित करना पड़ेगा कि डी सी समांतर है ए बी के, और डी सी समांतर है ए बी के। ये अगर हमने साबित कर दिया तो ये अपने आप एक समलंब हो जाएगा। तो हम इसको साबित करने के लिए क्या करते हैं, कंस्ट्रक्शन कर लेते हैं, बनावट कर लेते हैं ताकि हमारा काम आसान हो जाए। हमने क्या किया, हमने क्या किया कि ई ओ समांतर डी सी खींच लिया। क्या किया, ई ओ समांतर डी सी खींचा। क्या किया हमने, ई ओ समांतर डी सी हमने खींचा। बहुत बढ़िया। अब प्रमाण की ओर चलते हैं, प्रमाण, ठीक है। अब यहां पर एक बात समझो तुमको, हमको साबित क्या करना है कि डीसी समांतर एबी। क्या साबित करना है, डीसी समांतर एबी। अब चूंकि ईओ जो है ना, ईओ जो है डीसी के समांतर है। अब अगर हम साबित कर दिए कि ईओ जो है ना वो एबी के समांतर है तो हमारा काम बन जाएगा। तो हमको मेनली साबित क्या करना है कि ईओ जो है वो समांतर है एबी के, है ना। और इसको साबित करने के लिए हमको साबित क्या करना पड़ेगा कि डीई बट्टे ई ए और बराबर में डी ओ बट्टे ओ बी। ये अगर निकल जाता है तो सब कुछ अपना मामला फिट हो जाएगा। ठीक है, आ जाओ जी। सबसे पहली बात कि डीई समांतर है, डीई ने ईओ, ईओ समांतर है, ईओ समांतर है डीसी के। क्यों समांतर है, बनावट से लिख देंगे, इससे बनावट से। ठीक है बाबू, ईओ समांतर डीसी है। देखो, या ऐसे भी लिख सकते हैं हम, थोड़ा और डिटेल कर ले। त्रिभुज एडीसी में, ए डी सी में ई ओ समांतर डी सी। गौर से देखना, त्रिभुज ए डी सी में, इस त्रिभुज की बात करें ए डी सी में ई ओ समांतर है डी सी से, इसका मतलब हम क्या लिख सकते हैं, या तो ए ई बट्टे ई डी कर ले, ए ओ बट्टे ओ सी कर ले, या डी ई बट्टे ई ए करे और सी ओ बट्टे ओ बी कर। देखो यहाँ से अगर मान लो इस त्रिभुज के अंदर में ए बी सी एक त्रिभुज है और डी ई समांतर बी सी है, डी ई समांतर बी सी है, इसका मतलब ए डी बट्टे डी बी बराबर ए ई बट्टे ई सी तो लिख ही सकते हैं। इसके अलावा ये भी लिख सकते हैं डी बी बट्टे ए डी बराबर ई सी बट्टे ए, है ना, ये भी लिख सकते हैं, ऐसा भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो हम क्या कर सकते हैं, ये लिख सकते हैं अगर मान लो ई ओ समांतर डी सी है, ई ओ समांतर क्या है, डी सी है, इसका मतलब अपन लिख सकते हैं डी बट्टे ई ए, अतः डी ई बट्टे ई ए बराबर हो जाएगा डी ई बट्टे, यहाँ शुरू किया हमने ऊपर से तो ऊपर से ही लेंगे सी ओ बट्टे ओ ए के, सी ओ बट्टे ओ ए के। ये सब क्यों होगा बाबू, क्योंकि ये थेल्स पर में बता रहा है, ठीक है। ये हो गया हमारा समीकरण एक, क्या हो गया, समीकरण एक हो गया, ठीक है। लेकिन दिया क्या हमारे पास, दिया है कि क्या दिया, देखो जरा, ए ओ बट्टे बी ओ, ए ओ बट्टे बी ओ बराबर सी ओ बट्टे डी ओ, ये हमारे पास दिया हुआ है। अब यहां पर क्या नजर आ रहा है तुमको, सी ओ बट्टे ए ओ नजर आ रहा है, तो अपन क्या करते हैं इस ए ओ के यहां पर लाते हैं कोना कोनी गुना करके, तो ये हो जाएगा तुम्हारा सी ओ बट्टे ए ओ, है ना, और डी ओ यहां चला आएगा, ये होगा डी ओ बट्टे बी ओ, है ना, बीच में बराबर। इसको मान लेंगे अपन समीकरण दो, कितना मान लेंगे, समीकरण नंबर दो, बहुत बढ़िया। अब देखो यहां से क्या, सी ओ ओ ए यहां भी है, सी ओ ओ ए यहां भी है, इसका मतलब क्या होगा, समीकरण एक और दो से, एक और दो से क्या हो जाएगा, डी ई बट्टे ई ए, डी ई बट्टे ई ए बराबर में हो जाएगा डी ओ बट्टे बी ओ, डी ओ बट्टे बी ओ, ये आ गया तुम्हारा। हमने पहले ही कहा था अगर हम ले आते हैं डी बट्टे ई ए और डी ओ बट्टे बी ओ, तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है, अतः इसका मतलब ये है कि डी सी समांतर है, ये ई ओ समांतर है, ई ओ समांतर है ए बी के, ये ई ओ समांतर है ए बी के, ठीक है। हमने साबित किया ई ओ समांतर है ए बी के, लेकिन बनावट से क्या है, लेकिन बनावट से क्या है बनावट, देखो हमारा ई ओ समांतर डी सी, ई ओ समांतर डी सी है, अतः क्या लिख सकते हैं, देखो ई ओ समांतर ए बी और ई ओ समांतर डी सी, इसका मतलब ए बी समांतर डी सी, तो ए बी समांतर होगा डी सी, ठीक है। अब एक भुजा चूंकि एक जोड़ी भुजा समांतर है, अतः हम क्या लिख सकते हैं, अतः ए बी सी डी एक समलंब है। ये हो गया तुम्हारा प्रश्न, ठीक है।